Hello दोस्तों, मैं आज आपका वापस से स्वागत करती हूँ आपके इस प्यारे से चैनल Thefabulousindia में।
आज तक आप भगवान शिव के ऐसे मंदिर में गए होंगे जहां उनकी एक मूर्ति या फिर शिवलिंग स्थापित हो और श्रद्धालु उनकी सच्चे दिल से पूजा कर रहे होते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसा मंदिर देखा है जहां भगवान शिव पूरे दिन में केवल 2 बार दर्शन के लिए आते हैं और पूरा मंदिर फिर जलमग्न हो जाता है? नहीं देखा ना? शायद आपको इस मंदिर के बारे में पता भी नहीं होगा। तो चलिए आज हम आपको इस मंदिर से रूबरू करवाते हैं। स्तंभेश्वर महादेव मंदिर गुजरात की राजधानी गांधीनगर से लगभग 175 किलोमीटर की दूर जम्बूसर के कवि कंबोई गांव में मौजूद है। मंदिर करीबन 150 साल पुराना है, जो अरब सागर और खंबात की खाड़ियों से घिरा हुआ है। इस मंदिर की महिमा देखने के लिए आपको यहाँ सुबह से लेकर रात तक रुकना पड़ेगा। भारत में भगवान शिव के कई मंदिर हैं। गुजरात का स्तंभेश्वर महादेव मंदिर अपने आप में एक चमत्कार है। दरअसल भगवान शिव का ये मंदिर दिन में 2 बार अपने भक्तों को दर्शन देने के बाद समुद्र की गोद में समा जाता है। शिव जी के भक्तों को उनके दर्शन करवाने के बाद ये मंदिर समुद्र में लुप्त हो जाता है। इस मंदिर का रहस्य अभी तक अनसुलझा है। कहा जाता है कि ये मंदिर किसी के प्रायश्चित करने का नतीजा है, जिसका उल्लेख शिव पुराण में भी मिलता है और इसी वजह से ये गायब हो जाता है। शिव पुराण के मुताबिक ताड़कासुर नामक एक शिव भक्त असुर ने भगवान शिव को अपनी तपस्या से प्रसन्न किया था। बदले में शिव जी ने उसे मनोवांछित वरदान दिया था, जिसके अनुसार उस असुर को शिव पुत्र के अलावा कोई नहीं मार सकता। हालांकि उस शिव पुत्र की आयु भी सिर्फ 6 दिन की ही होनी चाहिए। ये वरदान हासिल करने के बाद ताड़कासुर ने तीनों लोकों में हाहाकार मचा दिया। इससे परेशान होकर सभी देवताजन और ऋषि मुनि ने शिव जी के पास गए और उसका वध करने की प्रार्थना की। उनकी प्रार्थना स्वीकृत होने के बाद श्वेत पर्वत कुंड से 6 दिन के कार्तिकेय जी उत्पन्न हुए। कार्तिकेय जी ने उनका वध तो कर दिया, पर बाद में उस असुर के शिव भक्त होने की जानकारी मिलने पर उन्हें बेहद शर्मिंदगी का एहसास हुआ। कार्तिकेय जी को जब शर्मिंदगी का एहसास हुआ तो उन्होंने भगवान विष्णु से प्रायश्चित करने का उपाय पूछा।
इस पर भगवान विष्णु ने उन्हें उस जगह पर एक शिवलिंग स्थापित करने का उपाय सुझाया, जहां उन्हें रोजाना माफी मांगनी होगी। इस तरह से उस जगह पर शिवलिंग की स्थापना हुई थी, जिसके बाद में स्तंभेश्वर महादेव मंदिर के नाम से वो जाना गया। ये मंदिर रोजाना समुद्र में डूब जाता है और फिर वापस आकर अपने किए की माफी भी मांगता है। स्तंभेश्वर महादेव मंदिर हर शिवरात्रि और अमावस्या पर खास मेला आयोजित होता है। इस मंदिर में दर्शन करने के लिए एक पूरे दिन का समय निश्चित करना चाहिए, जिससे इस चमत्कार को देखा जा सके। तो ये थी महादेव के रहस्यमय मंदिर की कथा। आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं। बाय बाय, फिर मुलाकात होगी एक रोचकदार वीडियो के साथ।